सावित्री के पतिदेव का सच आ गया है सामने, जिन्होंने लिए थे 7 लाख रुपए। सावित्री जानते बूझते सारी बातों को छुपा रही है। क्यों छुपा रही है सावित्री? क्यों एक गरीब इंसान के ऊपर इस चीज का आरोप लगाया गया कि वो 7 लाख रुपए लेके चला गया? आप बताइए हमें। जो लोग यहाँ पर आकर ये कमेंट करके जाते हैं ना कि उसकी गृहस्थी के अंदर आग मत लगाइए, तो हम आग लगाने उनकी गृहस्थी में नहीं जा रहे हैं, वो भी किसी की जिंदगी में आग लगा रहे हैं बैठ के। Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है pammi with Taruna. मैं Taruna स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज हम बात करेंगे फिर से सावित्री बहन के बारे में, और सावित्री के बारे में जो बात हमें करनी है वो आप लोगों को बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। जो अभी तक शक था अब वो यकीन में बदल गया है। यकीन में क्यों बदला वो भी आपको बताऊंगी और प्रूफ के साथ सारी बातें आप लोगों के सामने रखूंगी। कुछ झूठ नहीं है, सब चीज़ सच्चाई सामने आ चुकी है। और गणेश जी, अब आप कितने शातिर हैं ये तो आप ही जानते हैं, पर आपकी शातिरता ये यूट्यूब जो यूट्यूबर्स हैं उन्होंने पकड़ ली है, तो अब तो आप ही जाने कि आप कैसे इन चीज़ों से बच पाएंगे। क्योंकि पता है ना कि घरवाली से तेज सालियाँ निकलती हैं, तो देखो कितनी सारी सालियाँ बैठी हैं आपकी यूट्यूब पे, तो वो तो छोड़ नहीं सकते। चलो ये बात बहुत अच्छी हुई कि उससे मिलने उसके भाई और भाभी जा रहे हैं। वहाँ उनके पहुँचने पर एक चीज़ आपने देखी, आज के वीडियो में बताया सावित्री ने कि हमें भी यहाँ तैयारी करनी होगी जब वो आएंगे, और उन्हें आने से पहले बता दिया जाए कि वो कब पहुँचेंगे। तैयारी का मतलब दो तरीके से होता है, एक तो मेहमान के आने की तैयारी की जाती है और एक बहुत कुछ छुपाने की तैयारी की जाती है। जो छुपाया जाएगा वो भी पता चल जाएगा और जो सच है वो भी सामने आएगा, क्योंकि सच्चाई छुप नहीं सकती ज़्यादा देर तक, बाहर आ ही जाती है। जब हम ये बात बाहर ले आए कि शादी से पहले सावित्री अपने सासरे गई थी, तो बहुत सारी बातें बाहर लाने में देर नहीं लगेगी। वहां जाने के बाद सब चीज़ों को भाप चुकी थी सावित्री, सब कुछ सावित्री को पता था। फिर उसने स्टार्टिंग से ये गेम क्यों खेला, सावित्री ने खेला या फिर उससे खिलवाया किसी ने? नॉनवेज तक ही कहानी नहीं रुकी है, सब कुछ सामने आ रहा है धीरे धीरे, और बहुत कुछ छुपाने की कोशिश भी की जा रही है ऑडियंस से कि उनको भ्रमित कर सकें, और बेमेल जोड़ी को जोड़ी बनाया जा रहा है।
अब सच सामने आएगा। सावित्री के पतिदेव का सच आ गया है सामने, जिन्होंने लिए थे 7 लाख रुपए। आज उनसे मेरी बात हुई और उनसे बात होने के बाद मुझे पता चला कि वो बहुत बड़ा फ्रॉडी इंसान है। इस चीज़ का, इस चीज़ को भाप चुकी है। अब कौन चुकी है ये आप समझ ही गए होंगे, ठीक है। और रिकॉर्डिंग की बात रही तो मैं रिकॉर्डिंग भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी अगर आप मुझसे बोलेंगे तो। और जो भी चीज़ें हैं ना, सब लोगों को जो लग रहा था कि कुछ ना कुछ झोल है इनकी शादी में, कुछ ना कुछ तो इनकी शादी में छुपा हुआ है, तो वो सच साबित होता हुआ दिखाई दे रहा है। क्यों उस बंदे को मतलब बोला गया, वो दस हजार रुपये मंथली कमाता है बंदा, दस से बारह हजार रुपये उनकी तनख्वाह है महीने की, वो सात रुपये ले, 7 लाख रुपए लेके अगर भागता तो वो कंपनी में काम नहीं करता। सबसे बड़ी बात, जिनको रोज कॉल करके उसको मारने की धमकी दी जाती है, फ्रॉड खुद करते हैं, शादी की जा रही है सावित्री के साथ, पता है आपको, उसको बेवकूफ बनाया जा रहा है। आप लोग देख रहे हैं और हम लोग वो आकर बोल रहे हैं कि आप गलत बोल रहे हो। भैया क्या गलत बोलते हैं? जब वो रिएक्शन मैं आपको बताती हूँ, वो लोग अगर गाने पे डांस करते हैं तो वो भी कॉपी करके ही तो करते हैं ना, ऐसे तो नहीं करते हैं। तो हम तो बात कर रहे हैं।
अपनी वीडियो।
सावित्री जानते बूझते सारी बातों को छुपा रही है। क्यों छुपा रही है सावित्री इन बातों को, समझ में नहीं आता। क्या इन सब चीज़ों के पीछे खुद सावित्री का हाथ है या फिर सावित्री इन सब चीज़ों को कंटेंट की तरह यूज़ कर रही है? यहाँ तक दावा किया जा रहा है कि वो जो लड़की है वो उनकी बहन नहीं है, जिसकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं है वो लड़की उनकी बहन नहीं है। तो क्या कंटेंट के लिए ये सब किया जा रहा है? अगर कंटेंट के लिए ये सब किया जा रहा है तो ज़्यादा दिन ये सब चीज़ें नहीं चलने वाली हैं, क्योंकि सच आए देर नहीं लगती और हम वही चीज़ें लेकर आते हैं जो खुद की उनकी वीडियोस में बोली गई बातें होती हैं। ठीक है, आप लोग बोल रहे हैं ना कि हमें प्रूफ दिखाइए, तो मैं आपको बता देती हूँ आज, जो आपकी सावित्री, आपकी हमारी जो सावित्री है वो शादी से पहले ही अपने ससुराल जा चुकी है। वहाँ पर चिकन नॉनवेज बनाकर खा भी चुकी है और गणेश जी को खिला भी चुकी है। क्यों ये बात झूठ बोली गई कि उनके पति नॉनवेज नहीं खाते हैं? क्यों ये बात झूठ बोली गई कि उनके पति धार्मिक, जिनके घर में पूजा पाठ होती है ना, तो भैया उनके घर में दिया जलता है, धूप दीप भी दिखाई जाती है, हाथ ही जोड़कर नहीं रहा जाता है। तुम्हारे घर में कभी दिया जलते नहीं देखा हमने, ऐसे कैसे? क्यों एक गरीब इंसान के ऊपर इस चीज़ का आरोप लगाया गया कि वो 7 लाख रुपए लेके चला गया? आप बताइए हमें। जो लोग यहाँ पर आकर ये कमेंट करके जाते हैं ना कि उसकी गृहस्थी के अंदर आग मत लगाइए, तो हम आग लगाने उनकी गृहस्थी में नहीं जा रहे हैं, वो भी किसी की ज़िंदगी में आग लगा रहे हैं बैठ के। ठीक है, एक गरीब इंसान के ऊपर 7 लाख रुपए का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है झूठा।
अगर आप चाहेंगे तो मैं आपको रिकॉर्डिंग सुना दूंगी, क्योंकि मेरी उनसे बात हुई है, उन्होंने हमें बताया है कि ये चीज़ें ऐसे हैं। और ये चीज़ें मैं आपको दावे के साथ कह सकती हूँ, सच्चाई बहुत जल्द सामने आने वाली है। इतना ज़्यादा वो सब चीज़ें हैं जो जब सामने आती हैं तो आपको पता है कि वो बर्दाश्त के बाहर होती हैं। यूट्यूब के पैसे को देखकर आंख चुंदिया गई है उनकी, ठीक है। तो फ्रेंड्स,
अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगती है लाइक एंड शेयर कीजिएगा। इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो comment सेक्शन में देना मत भूलिएगा।
लेके आने वाली हूँ धांसूदार वीडियो रिकॉर्डिंग और सबूत के साथ। मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे comment सेक्शन में दे सकते हैं। Bye bye, love you all, thanks for watching.